गुलबर्गष शहर के इसलामाबाद कालोने में कल दिन दहारे चोरी का मामला पेश आया था केस रोजा पॉलिस इस्टेशन में बुक किया जाने के बाद श्रिफ तीन घंटों में पॉलिस टीम ने सोनाद चांदी और कैश रखम के साथ दो चोरों को गिरफतार कर लिया हैं खादर पाशा और महिला पॉलिस लक्षममा और अमरुता के अलावा दीगर पॉलिस कॉंस्टेबल की महिना से इन चोरों को ग्रफतार कर लिया गया हैं सरकल इस्पेक्टर ने बताया इसलामाबाद कॉलोनी में घर चोरी होने के बाद सीसी टीवी फुटेज की मदद से इन चोरों की शनाखत की गई हैं इन चोरों में से शेक आमिर नामी चोर चोरी हुए घर के पडोस में ही रहता है घर पे लॉक लगा देख अपने दोस गोस के साथ मिलकर घर का लॉक तोड़कर सोना चांदी और कैश रखम लूट कर फरार हो गए थे रोजा पॉलिस टीम ने कॉल ट्रेस कर एक चोर को बसवेशवर टेंपल के खरीब और दूसरे चोर को बंबू बजार से ग्रफतार कर लिया है चोर के घर पे तलाशी लेने के बाद राशन के डबों में सोना चांदी और पैसे चुपाए गए थे टोटल चार तोला सोना, बीस तोला चांदी और अठा हजार रुपे कैश रखम बरामत की गई है सरकल इनिस्पेक्टर ने बताया इससे पहले भी इन पर चोरी के मामले दर्श किये गए हैं और अभी इनके खिलाफ फैर दर्श कर जेल बेज दिया गया है